कि बेसुरा कुछ नहीं होता है बेसुरा सिर्व वो होगा जो ये जो स्केल बना है यानि ये साथ सुर इस गीत में लगते हैं जैसे कि मैंने बताया अभी कि मोह मोह के धागे में कोमल निशाद का कहीं यूज नहीं है लेकिन वो कुमन लिशाद अगर आपने गलती से लगा दिया अब यहाँ पर एक और पॉइंट नोट कीजिएगा कि गलती से अगर वो सुर लगा है तो वो बे सुरा है जान बूज कर अगर आपने लगाया है तो वो खुबसूरती है उसे हम वेरियेशन का नाम दे देते हैं बे सुरे पन पर हम बात करने जा रहे हैं कि बे सुरा पन कैसे दूर किया जाता है मिरे ख्याल से बहुत से लोगों को ये डाउट होगा सबसे पहले तो इस लफज इस शब्द पर जाईए बे सुरा उर्दू में बे का मतलब होता है बिना जैसे आपने सुना होगा ना बे वजह क्यार ये काम तो बे वजह ही कर रहा है तो बे शब्द जहां लग जाता है उसका मतलब होता है बिना जैसे कहते हैं बेबुनियाद कि कैसे बेबुनियाद इलजाम लगा रहे हो यानि जिनकी कोई बुनियाद ही नहीं है जिनका कोई बेस ही नहीं है तो कहेंगे बेबुनियाद उसी तरह से बेसुरा यानि कि बिनासुर के ये उसके उसका शाब्दे करता है जैसे कि आप जानते सा आपको गौर करना पड़ेगा तो अपने आप उसका मीनिंग जो है साफ हो जाएगा तो बे सुरा पन यानि की बे सुरा यानि बिना सुर के अब जाहिर सी बात है जब आप कुछ चीज गा रहे हैं कोई आपको कह रहा नहीं यार ये आप बे सुरा गाते हो तो बेसुरा actually में कुछ नहीं होता है ये title तो दे दिया है पर इसके description में अगर जाओगे यानि इसके details में इसकी परिभाशा में जाओगे तो आपको कुछ नहीं मिलेगा क्योंकि बेसुरा कुछ होता ही नहीं है जो भी होता है वो सुर में ही होता है मगर जिस pitch जिस सुर से आप गा रहे हो जिन भी राग जिन भी थाट में आप गा रहे हो वो उस सुर में नहीं होगा उस से out होगा यानि उसमें accurate नहीं बैठ रहा है उसमें fit नहीं बैठ रहा है तो उसे कह देंगे ये बेसुरा है जिस प्रकार से मैं कहता हूँ बेवकूफ बेवकूफ या समझदार ये हम टाइटल किसी भी व्यक्ति को दे सकते न कि ये समझदार है ये बेवकूफ आदमी है तो बेवकूफ की परिभाशा देने के लिए उस इंसान को बेवकूफ का टाइटल देने के लिए सिर्फ उसकी जगा उसके आसपास के लोग वो तय करेंगे अगर आप एक गाउं खेड़े में चले जाओं जहां साक्षरता कम है ये मान लीजे फॉर एक्जामबल दे रहा हूं मैं कि जहां साक्षरता लिटरसी कम है वहां पर अगर आप पांचवी पास भी हैं मुश्किल से पांचवी पा होगे और ये पांचवी पास है ये तो है कि नहीं तो वही आपकी डिगरी सिचुएशन पर और लोगों के सामने बदल जाती है उसका पैमाना जो है वो ऐसे बदल जाता है ठीक है यानि तो डिफाइन सम्थिंग यू नीड़ परस्पेक्टिव किसी भी चीज को परिभाश सही, बड़ा, छोटा, सुर्मे और बे सुरा इन सब को परिभाशित करने के लिए एक न्यूट्रल आपको कैटेगरी चाहिए तो जैसे कि मान लीजिए आपका गाना जा रहा है जैसे कि मोह मोह के धागे आप सभी लोगों ने ये गाना सुना होगा यमन का इसका अंग है राग यमन में ये जाता है ये मोह मोह के धागे तेरी उंगलियों से जा उलजे तु होगा जारा पागल तुने मुझ को है चुना है तु होगा जारा पागल तुने मुझ को है चुना है ठीक है ये इसका स्वरूप है यानि इसमें जादा से जादा कभी कबार इसमें शुद्ध मध्यम लग जाता है है कि नहीं वर्णा इसमें तीवर मध्यम का प्रहोग है और बीच में एक ब्लेंड है जहांपे कोमल धैवत भी लगता है पूर्याधना श्री यंग है मुझे मालूम है कि इन में से कई रागों के नाम आपको नहीं मालूम है कई स्वरों की जानकारी नहीं है पर मैं परिभाशित करने के लिए थोड़ा से के एक्जामपल के लिए मुझे कोई तो गीत लेना ही था यानि तू होगा जारा पागल इसकी जगह तू होगा जारा पागल तो इसको हम कहेंगे यारी ये बेसुरा हो गया यही कहा जाएगा कि यारी बेसुरा हो गया क्योंकि लाइन तो तू होगा जारा पागल ये थी थी थोड़ा सा चड़ा होना चीए वो उतर गया आपका कॉमल नहीं है तो सुर ही कोई अलग से कोई चीज थोड़ी है है तो वो भी सुर तो आप सुर में तो थे लेकिन वो सुर जिसमें वो गीत है उस सुर में नहीं थे तो इस वज़े से उसे बे सुरा कह दिया गया यानि आप पढ़े लिखे तो हो भाई या आपने बारवी भी पास कर इमान लीजिए 12 आप पास नहीं या फिर आप graduate करे हुए हैं लेकिन आपके सामने वाला व्यक्ति या जहां आप हैं वो आपसे भी जाधा पड़े लिखे हैं पीएजडी होल्डर्स हैं इवन डॉक्टर्स हैं सारे एंजिनियर्स हैं तो आप तो उन में से खाली आपने तो ब बेसुरे की भी वही परिभाशा है इसे कंसुरा भी कहते हैं कि जो कंसुरा है कन यानि कान जो कानों को अच्छा नहीं लग रहा है उसे कहते हैं कंसुरा जैसे कि आपने दो शब्द सुने होंगे सुर और असुर शब्द सुने ये सुर यानि जो भगवान है इश्वरे गवान देवता हैं उन्हें कहते हैं सुर और असुर कहते हैं दानवों को राक्षसों को ठीक है तो यही परिभाशा है जो सुर हैं यह हमारे साथ हैं ये साथ सुर हैं, इनी के अलेगलग वर्जन हैं जैसे इन ही बारा में से कोई न कोई सुर लगाओगे आप, इन से बाहर नहीं लगा पाओगे चाहकर भी सीखा है या नहीं सीखा है, इन ही बारा में रहोगे तब भी बेसुरा है या सुर में है, इन ही बारा में रहोगे, वेस्टन गारे हो, क्लासिकल गारे हो, इन ही बारा में रहोगे इस बाराह से बार सुर नहीं है कोई, इस बारह सुरों के बाहर संगीत नहीं है कोई अब ये कोई कहे कि भईया बाइस शुरुतियां भी तो होती है तो वो बाइस शुरुतियां भी इन ही बारा सुरों की होती है ठीक है तो ये जो बारा फ्रीक्वेंसी मैंने बताई एक दो तीन शा पांचे साथा नोगे स्क्रमाटिक आपको मैंने बारा के बारे बता दिये क्रमाटिक इं तो बेसुरे की सबसे पहले तो परिभशह साफ कीजिए कि बेसुरा कुछ नहीं हो탁ाँ होता है बेसुरा सिर्व वो होगा जो ये जो स्केल बना है यानि ये साथ सुर इस गीत में लगते हैं जैसे कि मैंने बताया अभी कि मोह मोह के धागे में कोमल निशाद का कहीं यूज नहीं है लेकिन वो कोमल निशाद अगर आपने लगाया है तो वो खुबसूर्ती है उसे हम variation का नाम दे देते हैं है ना variation किसे कहते हैं कि गाने में variation जैसे कि कोमल धहवत का का इस्तमाल किया यमन में लगता है कि कोमल धहवत नहीं तीवरमध्यम की राग है खाली एक ही सूर उसमें विक्रत है वो है तीवरमध्यम एक ही सूर बदलता है उसमें लेकिन उसमें कोमल धहवत लगा दिया तो बेसुरा मानना चाहिए वैसे तो इसे जिसे कि कहेंगे विवादी सूर विवाद यानि कि डिस्प्यूट जिस सूर पे डिस्प्यूट उट जाए यानि मतभेद अलग-अलग हो जाएं लोगों के है कि नहीं कि यार ये सूर तो इस राग में लगता ही नहीं है उसे कहते हैं विवादी सूर अब विवादी सूर इस तरह से लगाओ गए तो बेसुरा है कि आरे ये क्या कर दिया ये कौन सा सूर लगा दिया जैसे कॉमल रिशब लगा दिया ये मन में तो ये विवादी सूर हो गया कि आरे ये क्या किया ये सूर तो लगता ही नहीं है लेकिन इस ही को गर मैं खुबसूरती से लगा दूँ गाई की अंग इस्तमाल कर दूँ तो ये भी सुर में आ जाता है तो बेसुरा कुछ भी नहीं होता है ये मान के चलिए बेसुरा सिर्फ उसे कहते हैं जो सुर हमारे कंट्रोल में नहीं है नियंतरण में नहीं है और जो खुबसूरत नहीं लग रहा है कानों को खुलाम अली साहब की गाई की सुनिया आपने चुपके चुपके राद दिन जिन्होंने गाई है वो घजल उस्ताद खुलाम अली खांसाब को आप लोग मेरे खाल से जानते होंगे हंगामा है क्यों बरपा उनकी घजल है ये उनकी बहुत परिचे जो मशूर घजले मैं आपको बता रहा हूँ तो उनकी गाई की अगर आप कहेंगे तो कहां तो सुरीला और ना कहां बेसुरा हर सुर का प्रयोग कर देते हैं वो ऐसा कोई सुर नहीं चोड़ेंगे वो अगर एक घजल उन्होंने गाई है अगर ली है तो उसमें वो चाहें तो बारह के बारह सुर लगा दें और वो बेसुरा नहीं लगेगा तो एक्चली में बेसुरा हुआ ही नहीं कुछ अगर आपके नियंतरन में है नियंतरन यानि आपके कंट्रोल में अगर है वो सुर तो उस सुर को आप अपने अनुसार खुबसूरती से लगा सकते हो महदी साब की वो घजल सुनी होगे महदी असंद खान साब है या यूं कहें कि उसी घजल को हरीहरन साब ने भी गाया है क्या तूटा है अंदर अंदर कितनों ने सुनी है वो क्या तूटा है अंदर अंदर क्यों चहरा कुमलाया है तनहा तनहा रोने वाले कौन तुझे यादाया है क्या तूटा है अंदर अंदर क्यों चहरा कुमलाया है तन्ह तन्ह रोने वालों लेकिन उसे किस खुबसूर्ती से लगाया गया है नुसरत फत्य अली खाँ साब की अगर गाई की सुनेंगे वो भी ऐसे वेरियेशन्स करते हैं खुलाम अली खाँ साब की गाई की सुनेंगे वो भी ऐसे वेरियेशन्स करते हैं इवन बॉलिवुड में भी ऐसे वेरियेशन्स होते हैं तो बेसुरा सिर्फ वो सुर है, जो आपके नियंत्रण में नहीं, या आपके कंट्रोल में नहीं, उसे कहेंगे वो बेसुरा हो गया भई, है ना, अब मैदियसन खासाब की ये वाली لायन सुरिए, तन्हा तन्हा रोने वालों तन्हा तन्हा रोने वालों कौन तुझे आदाया है कोमल रिशब का इस्तमाल किया उपर उन्हाने जब दो रागों का ब्लेंड्स हो जाता है जैसे कि मोह मोह के धागे में है जाने में तो मोह ये मोह मोह के धागे तेरी उंगलियों से जा उलजे आ तू दिन सा है मेरात आना दोनो आना ना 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 यहाँ जो ब्लेंड है जैसे ब्लेंड कहते हैं जैसे कलर्स में ब्लेंड होता ना एक रंग मिलाते हैं उसमें दूजा रंग मिलाते हैं तो एक तीसरा रंग निकलता है रंगों का example मैंने इसलिए दिया है क्योंकि जो संगीत नहीं भी समझता है वो कमसकम इस चीज़ को समझेगा कि रंगों में blends होते है बचपन में सभी लोगों ने drawing painting तो करी होगी तो एक रंग में जब दूसरा रंग मिलता है तो तीसरा रंग बनता है की नहीं बनता है उसी तरह से जब दो सुर आपस में मिलते हैं तो एक तीसरा सुर खिलता है एक तीसरी राग का जन्म होता है यही संगीत है संगीत जिसमें संग है जिसमें साथ है उसे संगीत कहते है ठीक है मेरे ख्याल से बेसुरा क्या होता है क्या नहीं होता है यह topic आप लोगों को clear हो गया होगा ठीक है अब सुरीला क्या होता अगर आप कहा दें भईया सुरीले की परिभाशा क्या है जैसे सुर की frequency match करना इसको सुरीला बोलेंगे जैसे यह sound है इसको match करना है सा तो यह सुर में है पा यह सुर में है है की नहीं लेकिन पा यह सुर में नहीं था मालूम चला कि यह दो frequencies हैं जैसे कि दो चुटकियां साथ में बजेंगी तो ऐसा sound करेगा लेकिन एक-एक चुटकी अलग-अलग बजेगी तो मालूम चला न उसी तरह से दो सुर हैं जैसे यह एक सुर है तो यह दोनों सुरों की frequencies एक थी लेकिन अलग-अलग है यह graph यूँ जा रहा है एकि नहीं तो इसे कहेंगे बे सुरा लेकिन अगर यह मैच कर दिया तो यह सुर में है लेकिन अब सुरेले की परिभाशा किसे कहेंगे कि अगर सुर मैच करना ही सब कुछ होता है तो सुर तो बहुतों के मैच होते हैं आप मेंसे भी सब के मैच हो रहे होंगे लेकिन तब भी उसको यूँ नहीं कहते है यार क्या सुरीली गाईकी है वही सुर मैच लता जी के भी होते हैं वही सुर मैच हमारे भी होते हैं तो फिर लता जी में ऐसी क्या खास बात है कि हम में नहीं या श्रिया गोशाल जी में या सुनीदी चोहान जी में उनमें ऐसी उनकी गाईकी में उनकी सुरावट में ऐसी क्या खास बात है जो हम में नहीं या वही सुर तो श्रिया घुशाल के भी सुर उतने ही लगेंगे जितने सुनीदी के लग रहे हैं ये दोनों बहुत दिगज गाईका हैं बहुत रिस्पेक्टिड और बहुत अवल दिरजे की गाईका हैं इन दोनों के सुर बरावर लग रहे हैं वही साह ये लगा रहे हैं वही साह ये लगा रहे हैं फिर दोनों के सुरेले पन में फर्ख क्या है वो सुरेले पन का फर्ख है आवाज का लगाओ कि आपका voice throw कैसा है गाने को यह भी वही 7 सुछर है यह भी match किये मैंने यह नहीं था यह बेशला नहीं था यह match कर रहा है लेकिन हल्का soft था नर्म था नर्माहट थी उसमें नर्मी थी मुलायम था उसमें मेलोडी है यही आवाज एक आप मैं बेज़ती किसी के नहीं करूँगा अपमान किसी के नहीं कर रहा हूँ यही आवाज आप नुसरत फतली खां साब के सुन लीजे और यही महमद रफी साब के सुन लीजे खुछ तो फर्क होगा सुर में तो दोनों गा रहे है लेकिन आवाज का लगाव है सुर का लगाव है ठीक है